मैं टीच्मेंट पर ऑनलाइन क्लासिस क्यों लेती हूँ? भला क्यों न लूँ? ये इंडिया का एक लॉता प्लाटफॉर्म है जो 100% फ्री है बिना किसी लिमिट के और नई शुरुबात करने के लिए इससे बहतर और क्या होगा? बस एक स्मार्टफॉन चाहिए और सुहानी शर्मा की ओल इंडिया इंडिया इंग्लिश क्लासिस होगे शुरू? इसलिए तो कहते हैं कि टीच्मेंट पर टीचिंग आसान है तो आज ही डाउनलोड करें टीच्मेंट इंडिया का नमबर वान टीचेगा बची है और एक सीट पर दो स्टूडेंट क्वालिफाई कर रहे हैं जिनके मार्क्स बिल्कुल सेम है उनकी कैटेगरी भी बिल्कुल सेम है और उनका मेडिकल स्टेंडर भी सेम है तो किसको यहाँ पर जॉब मिलेगी और किस आदार पर जॉब मिलेगी? तो देखें यहाँ पर जो है आप लोगे लिए फाइनल आंसर मैंने ढूंडा है यानि कि पूरा ओफिशल आंसर है और यह जो आपका ओफिशल नोटिफिकेशन है उसमें भी दिया गया है ठीक है यह ग्रूप D वाला मैंने खुला हुआ है आप लोग चाहिए तो NTPC वाले में भी देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखिए यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करना यहाँ पर क्या लिखा हुआ है माली जी यहाँ पर एक पोस्ट है माल लेते हैं OBC की कोई पोस्ट है और उस पर दो OBC के कैंडिडेट क्यालिफाई कर रहे हैं सेम माक्स के लिए और उनका मेडिकल स्टेंडर्ड पहले चेक होगा अगर उनका मेडिकल स्टेंडर्ड भी सेम है तो यहाँ पर age criteria के द्वारा उनको जो है post मिलेगी यानि कि जो older person होगा देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है older person shall be placed at higher merit and in case of age being same ठीक है पहले बात करते हैं कि उनकी age check करी जाएगी जिसमें age जादा होगी यानि कि जिस person की age जादा होगी वाली post उसको मिल जाएगी अब यहाँ पर condition यह बन जाती है कि उनकी age भी बिल्कुल same है तो क्या होगा देखिए आगे आगे है then alphabetical order a to z of the same shall be taken into account to break the tie यानि कि इस tie को रोकने के लिए यहाँ पर क्या करेंगी वो उसको alphabetical order में check करेंगे ठीक है a to z में check करेंगे जिसका नाम माली जी यहाँ पर किसी का नाम a से start होता है तो उसको वो job मिल जाएगी अगर किसी दूसरे person का नाम c a d से start हो रहा है तो उसको वो job नहीं मिलेगी तो यहाँ पर यह official criteria होता है अगर एक post पर जो है same category same medical standard और same marks वाला student qualify कर जाता है तो नेक्स्ट वीडियो में document verification पर बना दूँगा